हेलो फ्रेंड्स, मैं जयदीप पुष्पा आप सभी का JAYAM CLASSES में स्वागत करता हूं। हम पढ़ रहे थे मध्य प्रदेश की नदियों से संबंधित प्रश्नों के बारे में, जिसमें हम हमारी इस श्रृंखला के इक्के पचास प्रश्न तक कल कर चुके हैं और आज जो हमें करना है वह है इक्यावन प्रश्न से हमें देखना है। ये सभी प्रश्न मैं वो आप सभी के लेकर आया हूँ जिनमें जो कि पुराने एग्ज़ाम में आ चुके हैं। जैसे हमारे यदि मध्य प्रदेश के किसी भी एग्ज़ाम को देखें कि vyapam हो या mppsc हो या पटवारी हो या मध्य प्रदेश जिन एग्ज़ाम में पूछा जाता है उनकी बात करें तो उनमें ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो हम हमारे आज के पहले प्रश्न की बात करते हैं कि जो बंजारा बांध है, बंजारा बांध किस नदी पर स्थित है? तो हमारा जो पहला ऑप्शन है कि काली सिंध नदी, दूसरा ऑप्शन सिंध नदी, या तीसरा ऑप्शन सीप नदी और चौथा है सोन नदी। तो यह है बंजारा बांध किस नदी पर स्थित है? तो हमारा जो ऑप्शन थर्ड है, ऑप्शन थर्ड सीप नदी, सीप नदी पर स्थित है कौन सा? बंजारा बांध। तो यह हमें कहाँ देखने को मिलेगा? तो यह हमें श्योपुर ज़िले में देखने को मिलेगा। हमारी जो सीप नदी है वह श्योपुर ज़िले में प्रवाहित होती है और जाकर मिल जाती है चंबल नदी से। चंबल नदी जो कि महू से निकलकर इंदौर, महू इंदौर से निकलती है और जाकर यमुना नदी में मिलती है। उसकी सहायक कौन सी नदी है हमारी? सीप नदी। सीप नदी पर ही स्थित है बंजारा बांध। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, जो कि हमारा अगला प्रश्न है कि कुंडलिया बांध किस नदी पर स्थित है? कौन सा? कुंडलिया बांध किस नदी पर स्थित है? तो हमारा जो ऑप्शन एक है कि सीप नदी पर, सेकंड ऑप्शन है काली सिंध नदी पर, थर्ड ऑप्शन है सिंध नदी पर, या फिर फोर्थ ऑप्शन है तमसा नदी पर। तो इसका जो सही आंसर है वह है काली सिंध नदी पर। काली सिंध नदी पर हमें देखने को मिलेगा कौन सा बांध? कुंडलिया बांध। तो यह है किस ज़िले में देखने को मिलेगा? तो यदि हम इसके ज़िले की बात करें तो यह हमें राजगढ़ ज़िले में देखने को मिलेगा। किस नदी पर? काली सिंध नदी पर। राजगढ़ और जो हमारा आगर मालवा ज़िले हैं उसी के समीप यह हमें देखने को मिलेगा। तो हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा जो आज का अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि मणिखेड़ा परियोजना किस नदी पर स्थित है? मणिखेड़ा परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ऑप्शन एक है सिंध नदी पर, सेकंड ऑप्शन है काली सिंध नदी पर, थर्ड ऑप्शन है ताबा नदी पर, या फोर्थ ऑप्शन है बिछिया नदी पर। तो जो हमारी मणिखेड़ा बांध है, मणिखेड़ा बांध का जो किस नदी पर स्थित है, परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन एक सिंध नदी पर। सिंध नदी पर जो कि मणिखेड़ा बांध स्थित है। तो यह किस जिले में देखने को मिलेगा? तो यह शिवपुरी जिले में मणिखेड़ा बांध स्थित है। किस नदी पर? सिंध नदी पर शिवपुरी जिले में मणिखेड़ा बांध देखने को मिलेगा। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा आज का अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि कौन सी नदी बालाघाट और सभी सिवनी को अलग करती है, सिवनी की सीमा बनाती है? किसकी? सिवनी की। हमारे सिवनी जिले की बालाघाट और सिवनी जिले की सीमा कौन सी नदी बनाती है? तो ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है हमारा कि तमसा नदी, सेकंड ऑप्शन है वेनगंगा नदी, थर्ड ऑप्शन है वर्धा नदी या फोर्थ ऑप्शन है तवा नदी। तो जो हमारा बालाघाट और सिवनी की सीमा बनाती है वह है हमारी वेनगंगा नदी। ऑप्शन सेकंड सही है कि वेनगंगा नदी। वेनगंगा नदी सिवनी से निकलकर बालाघाट में बहती हुई महाराष्ट्र में चली जाती है। महाराष्ट्र में जाकर यह किससे मिल जाती है? हमारी गोदावरी नदी से मिल जाती है। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा जो आज का अगला प्रश्न है कि मनिहार नदी, मनिहार नदी किस राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है? तो ऑप्शन एक है कि माधव राष्ट्रीय उद्यान, सेकंड ऑप्शन है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान और थर्ड ऑप्शन है जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान या फोर्थ ऑप्शन है माधव राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका जो सही आंसर है वह है माधव राष्ट्रीय उद्यान। माधव राष्ट्रीय उद्यान से मनिहार नदी प्रवाहित होती है। तो यदि हम बात करें कि माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो यह है शिवपुरी ज़िले में। शिवपुरी ज़िले में माधव राष्ट्रीय उद्यान देखने को मिलेगा, जहाँ पर मनिहार नदी इस पर इससे गुजरती है। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा जो अगला प्रश्न है कि कालिया देव जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कौन सा कालिया देव जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? यदि ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन ए है कि माही नदी पर, सेकंड ऑप्शन है सीप नदी पर, थर्ड ऑप्शन है बेतवा नदी पर या फोर्थ ऑप्शन है सोन नदी पर। तो जो हमारा कालिया देव जलप्रपात है वह किस नदी पर स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकंड सीप नदी पर स्थित है कालिया देव जलप्रपात। तो सीप नदी हमें पता है कहाँ प्रवाहित होती है, यह हमारे श्योपुर जिले में प्रवाहित होती है। बंजारा बांध इस पर देखने को मिलता है और यह चंबल की सहायक नदी है। तो अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। अगले प्रश्न की यदि हम बात करें कि हमारा अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है कि ओरछा किस नदी के किनारे पर स्थित है? ओरछा शहर की बात हम करें तो यह किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो ऑप्शन एक है कि माही नदी, सेकंड ऑप्शन है सिंध नदी, थर्ड ऑप्शन है बेतवा नदी या फोर्थ ऑप्शन है नर्मदा नदी। तो आप सभी को इन सभी क्वेश्चंस के आंसर को कमेंट बॉक्स में सेंड करते जाना है, कमेंट बॉक्स में इनका आंसर दें।
तो हमारा जिसका जो सही आंसर है वह है बेतवा नदी। बेतवा नदी पर कौन सा हमें देखने को मिलेगा? ओरछा देखने को मिलेगा। तो ओरछा में हमें देखने को क्या मिलेगा? ओरछा में देखने को मिलेगा रामलला का मंदिर। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर राम की राजा के रूप में पूजा होती है। और मध्य प्रदेश की अयोध्या के नाम से किसे हम जानते हैं? मध्य प्रदेश की अयोध्या बोलते हैं ओरछा को। ओरछा मध्य प्रदेश की अयोध्या। तो हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है कि दगोना जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? दगोना जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए है बुडनेर नदी, सेकंड ऑप्शन है कुलबेहरा नदी, थर्ड ऑप्शन है बेतवा नदी और फोर्थ ऑप्शन है मनिहार नदी। तो जो हमारा दगोना जलप्रपात है, कौन सा दगोना जलप्रपात, यह हमें दो जगह देखने को मिलता है। कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा हमें यह? यह हमें देखने को मिलेगा एक तो दतिया में और सेकंड देखने को मिलता है यह हमें हमारे जो बालाघाट है वहाँ पर देखने को मिलता है कौन सा? दगोना जलप्रपात। तो यदि हम बात करें कि बालाघाट, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो दतिया वाला है वह ऑप्शन दिख नहीं रहा है, यहाँ पर है नहीं, तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वह होगा बुडनेर नदी। बुडनेर नदी पर, बुडनेर नदी की यदि हम बात करें तो यह किसकी सहायक नदी है? तो हमारी बेनगंगा नदी कुछ इस प्रकार प्रवाहित होती है और बुडनेर नदी इसकी सहायक नदी है। और यह कहाँ पर आकर मिलती है? यह बालाघाट ज़िले में, यहाँ पर बालाघाट ज़िला है, वहाँ पर हमें देखने को मिलेगा क्या? यह मिलती है बुडनेर नदी किससे? हमारी बेनगंगा नदी से। और बुडनेर नदी पर देखने को मिलेगा दगोना जलप्रपात। तो हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि अगला प्रश्न आज क्या है? अगला प्रश्न है कि छिंदवाड़ा जिले की जीवन रेखा किस नदी को कहते हैं? किसकी? छिंदवाड़ा जिले की जीवन रेखा किस नदी को कहते हैं? तो ऑप्शन ए है कि बेतवा नदी, सेकंड ऑप्शन है काली सिंध नदी, थर्ड ऑप्शन है कुलबेहरा नदी और फोर्थ ऑप्शन है तवा नदी। तो यदि हम इसकी बात करें कि इसका सही आंसर है कि हमारा थर्ड ऑप्शन थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है कुलबेहरा नदी। कुलबेहरा नदी जो कि छिंदवाड़ा ज़िले में प्रवाहित होती है और इसे छिंदवाड़ा ज़िले की जीवन रेखा कहते हैं। यह किसकी सहायक नदी है? तो कुलबेहरा नदी पेंच नदी की सहायक है। पेंच नदी की सहायक कौन सी नदी? कुलबेहरा नदी पेंच नदी की सहायक नदी है, जो कि जिसे हम छिंदवाड़ा ज़िले की जीवन रेखा कहते हैं। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि जो हमारा अगला प्रश्न है कि ताहोना नदी किस ज़िले से निकलती है? ताहोना नदी किस ज़िले से निकलती है? तो इसका जो ऑप्शन है कि सतना से, सेकंड ऑप्शन है रीवा से, थर्ड ऑप्शन है पन्ना से या फोर्थ ऑप्शन है ओरछा से। तो जो ताहोना नदी है उसका उद्गम होता है कहाँ से? हमारे सतना ज़िले से। सतना से ताहोना नदी निकलती है और यह किसकी सहायक नदी है? तो यह जाकर टोंस नदी में मिल जाती है। किसमें? टोंस नदी में जाकर मिल जाती है ताहोना नदी।
हम हमारे आज के अगले प्रश्न की देखते हैं कि अगला प्रश्न है कि पश्चिम मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कौन सी नदी है? हमारे मध्य प्रदेश की जो पश्चिमी मध्य प्रदेश है उसकी जीवन रेखा कौन सी नदी है? तो हम बात करते हैं कि ऑप्शन ए है माही नदी, सेकंड ऑप्शन है बेतवा नदी, थर्ड ऑप्शन है चंबल नदी और फोर्थ ऑप्शन है नर्मदा नदी। तो इसका जो सही आंसर है वह है माही नदी। माही नदी जो कि हमारे पश्चिमी मध्य प्रदेश में प्रवाहित होती है। कहाँ पर? पश्चिमी मध्य प्रदेश में। इसका उद्गम कहाँ से होता है? यदि हम इसके उद्गम की बात करें तो माही नदी का उद्गम होता है धार जिले के मिंडा गांव से। मिंडा गांव धार से उद्गम होता है और धार से यह प्रवाहित होते हुए हमारे झाबुआ, रतलाम और रतलाम से जाकर यह बाहर कहाँ राजस्थान में पहुँच जाती है। और इस प्रकार यह पश्चिमी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा के नाम से हम इसे जानते हैं। तो हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा अगला प्रश्न है कि बाबरनामा में किस नदी का उल्लेख मिलता है? बाबरनामा में किस नदी का उल्लेख मिलता है? तो ऑप्शन ए है माही नदी का, सेकंड ऑप्शन है बेतवा नदी का, थर्ड ऑप्शन है नर्मदा नदी का या फोर्थ ऑप्शन है सोन नदी का। तो जो इसका सही आंसर है वह है बेतवा नदी। बेतवा नदी की यदि हम बात करें तो इसका उल्लेख बाबरनामा में देखने को मिलता है कि बाबरनामा जो कि बाबर के युद्धों के बारे में जानकारी और बाबर के बारे में हमें इससे जानकारी मिलती है, तो वह बाबरनामा में किसकी इसमें किसका उल्लेख देखने को मिलता है हमें हमें देखने को मिलता है बेतवा नदी का उल्लेख। तो अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा अगला प्रश्न है, भालकुंड जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? भालकुंड जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन ए है मनिहार नदी, सेकंड ऑप्शन है कुलबेहरा नदी, थर्ड ऑप्शन है वीना नदी और फोर्थ ऑप्शन है माही नदी। तो इसका जो सही आंसर है वह है वीना नदी। बीना नदी पर हमें देखने को मिलेगा भालकुंड जलप्रपात। तो बीना नदी किस जिले में प्रवाहित होती है? तो यह है हमारे मध्य प्रदेश के सागर जिले में प्रवाहित होती है। इस पे हमें भालकुंड जलप्रपात देखने को मिलेगा। और यहाँ पर यह किसकी सहायक नदी है? तो बीना नदी हमारी बेतवा नदी की सहायक नदी है। और इसी जलप्रपात को हम क्या कहते हैं? एक नाम और मिलेगा इसी जलप्रपात का, राहतगढ़ जलप्रपात। कौन सा? राहतगढ़ जलप्रपात या भालकुंड जलप्रपात, जो कि बीना नदी पर स्थित है। बीना हमारी बेतवा नदी की सहायक नदी है। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा जो आज का अगला प्रश्न है कि भारत की पहली नदी लिंक परियोजना कौन सी नदी पर है? हमारे भारत की पहली नदी लिंक परियोजना मतलब नदी जोड़ो परियोजना कौन सी है? तो जो ऑप्शन है कि नर्मदा और बेतवा लिंक परियोजना, सेकंड ऑप्शन है बेतवा और केन और बेतवा लिंक परियोजना, और थर्ड ऑप्शन है नर्मदा और तवा लिंक परियोजना और फोर्थ ऑप्शन है तवा और बेतवा लिंक परियोजना। तो इसका जो सही आंसर है वह है केन बेतवा लिंक परियोजना। केन बेतवा लिंक परियोजना जो कि मध्य प्रदेश की नहीं बल्कि भारत की पहली जो नदी जोड़ो परियोजना या नदी लिंक परियोजना है वह है केन बेतवा लिंक परियोजना। हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा जो आज का अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी नदी मुल्ताई पहाड़ी से निकलती है? किस नदी मतलब किस नदी का उद्गम हमारे मध्य प्रदेश की मुल्ताई की पहाड़ियों से होता है? तो ऑप्शन ए है चंबल नदी, सेकंड ऑप्शन है नर्मदा नदी, थर्ड ऑप्शन है केन नदी और फोर्थ ऑप्शन है ताप्ती नदी। तो जो हमारे इसका सही आंसर है वह है ताप्ती नदी। ताप्ती नदी का उद्गम मुल्ताई की पहाड़ियों से होता है। यह हमें कहाँ पर देखने को मिलेगी? तो हमारे बैतूल ज़िले में मुल्ताई की पहाड़ियों से ताप्ती नदी का उद्गम होता है। तो अब हम हमारे अगले प्रश्न की बात करते हैं कि अगला प्रश्न है कि बरनार किसकी सहायक नदी है? बरनार नदी किसकी सहायक नदी है? तो ऑप्शन ए है चंबल की, सेकंड ऑप्शन है नर्मदा की, थर्ड ऑप्शन है तवा की और फोर्थ ऑप्शन है बेतवा की। तो जो हमारी बरनार नदी है वह हमारी से ऑप्शन सेकंड सही है नर्मदा नदी की। नर्मदा नदी की सहायक है बरनार नदी और यह कहाँ पर मिलती है? तो हमारे मंडला जिले में यह नर्मदा नदी से मिल जाती है। अब हम हमारे अगले प्रश्न की बात करते हैं कि अगला प्रश्न है कि चचई जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? कौन सा चचई जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ऑप्शन ए है कि बीहड़ नदी, सेकंड ऑप्शन है टोंस नदी पर, थर्ड ऑप्शन है काली सिंध नदी पर और फोर्थ ऑप्शन है नर्मदा नदी पर। तो यदि हम चचई जलप्रपात की बात करें तो यह हमारी बीहड़ नदी पर स्थित है। बीहड़ नदी जो कि किसकी सहायक नदी है? हमारी टोंस की सहायक नदी है बीहड़ नदी। बीहड़ पे हमें देखने को मिलेगा कौन सा? चचई जलप्रपात। और बीहड़ के किनारे पर क्या देखने को मिलेगा? हमें रीवा देखने को मिलेगा। तो हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न क्या है? आज का जो हमारा अगला प्रश्न है वह है मध्य प्रदेश में कौन सी नदी सर्वाधिक अवनालिका अपरदन करती है? अवनालिका अपरदन, सर्वाधिक अवनालिका अपरदन करने वाली नदी बताना है कि जो सर्वाधिक अवनालिका मतलब मृदा अपरदन, मृदा अपरदन या अवनालिका अपरदन सर्वाधिक कौन सी नदी करती है? तो ऑप्शन ए है चंबल नदी, ऑप्शन बी है नर्मदा नदी, ऑप्शन सी है ताप्ती नदी और ऑप्शन डी है सोन नदी। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए चंबल नदी। चंबल नदी जब प्रवाहित होती है तो यह अपने साथ मिट्टी के कई अवसादों को लेकर बहती है और यह सर्वाधिक मृदा अपरदन करती है। हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि अगला प्रश्न है कि पांडव जलप्रपात कहाँ स्थित है? कौन सा पांडव जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन ए है पचमढ़ी में, सेकंड ऑप्शन है सतना में, सी ऑप्शन है रीवा में और डी है पन्ना में। तो जो हमारा पांडव जलप्रपात है वह हमारे पन्ना जिले में स्थित है। कहाँ? पन्ना जिले में हमें देखने को मिलेगा पांडव जलप्रपात, जबकि पांडव की गुफाएं हमें देखने को मिलेंगी पचमढ़ी में। कहाँ पर गुफाएं मिलेंगी? पचमढ़ी में। और जो जलप्रपात है पांडव जलप्रपात वह देखने को मिलेगा पन्ना जिले में। किस नदी पर देखने को मिलेगा? तो यह हमें देखने को मिलेगा केन नदी पर पांडव जलप्रपात। हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि which river of Madhya Pradesh fall in the Bay of Bengal, मतलब बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदी कौन सी है? मध्य प्रदेश की कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? ऑप्शन ए है नर्मदा, ऑप्शन बी है ताप्ती, ऑप्शन सी है महानदी या ऑप्शन डी है ए और बी दोनों। तो इसका जो सही आंसर है वह है महानदी। महानदी। यदि महानदी की हम बात करें तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो इसका उद्गम होता है अमरकंटक से। अमरकंटक से यह उद्गम होने के बाद यह जाकर कहाँ पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो कौन सी नदी हमारी? महानदी। महानदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। जबकि नर्मदा और ताप्ती नदी जो कि पश्चिम दिशा में प्रवाहित होती हैं और जाकर कहाँ गिरती हैं? अरब सागर में जाकर गिरती हैं। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि राज्य में पवन चक्कियों का सर्वाधिक सिंचाई किस जिले से होती है? यदि बात करें कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पवन चक्कियाँ किस जिले में हैं, तो जो रीवा या सेकंड ऑप्शन है ग्वालियर, थर्ड ऑप्शन है कि जबलपुर और ऑप्शन डी है इंदौर। तो जो सर्वाधिक पवन चक्कियों से सिंचाई होती है वह हमारे मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले में होती है। इंदौर में ही मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पवन चक्कियाँ देखने को मिलेंगी। अब हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि हमारा जो आज का अगला प्रश्न है कि नर्मदा नदी का कुल प्रभाव क्षेत्र कितना है, कि इसका अपवाह तंत्र, प्रभाव क्षेत्र मतलब अपवाह तंत्र इसका कितना है। तो ऑप्शन ए है कि तिरानवे हज़ार एक सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन बी है तिरानवे हज़ार आठ सौ दस वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन सी है बानवे हज़ार एक सौ अस्सी किलोमीटर या ऑप्शन डी है चौरानवे हज़ार एक सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए तिरानवे हज़ार एक सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर हमारी जो नर्मदा नदी है इसका कुल प्रभाव क्षेत्र हमें देखने को मिलता है। हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा का निर्धारण कौन सी नदी करती है? मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा का निर्धारण कौन सी नदी करती है? ऑप्शन ए है माही नदी, ऑप्शन बी है नर्मदा नदी, ऑप्शन सी है ताप्ती नदी या ऑप्शन डी है चंबल नदी। तो इसका जो सही आंसर है वह है चंबल नदी। चंबल नदी जो कि मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश और राजस्थान के मध्य सीमा बनाती हुई बहती है। हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि अगला प्रश्न है, चूलिया जलप्रपात का निर्माण कौन सी नदी करती है? तो ऑप्शन ए है बीहड़ नदी, ऑप्शन बी है बंजर नदी, ऑप्शन सी है चंबल नदी और ऑप्शन डी है नर्मदा नदी। इसका जो सही आंसर है वह है चंबल नदी। चंबल नदी पर कोटा में, कहाँ राजस्थान के कोटा जिले में हमें देखने को मिलेगा चूलिया जलप्रपात, जो कि चंबल नदी पर स्थित है। किस कहाँ पर? राजस्थान में कोटा जिले पर, कोटा जिले में चूलिया जलप्रपात चंबल नदी पर देखने को मिलेगा। हम हमारे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि अगला प्रश्न है कि दक्षिण की ओर बहने वाली नदी नहीं है। कौन सी? दक्षिण की ओर नहीं बहने वाली नदी कौन सी है? तो ऑप्शन ए है बारना नदी, ऑप्शन बी है कोलार नदी, ऑप्शन सी है केन नदी और ऑप्शन डी है वेनगंगा नदी। तो इसका जो सही आंसर है वह है केन नदी। केन नदी जो कि उत्तर दिशा में प्रवाहित होती है। बाकी ये नदियाँ यदि हम बारना की बात करें, कोलार की बात करें और वेनगंगा नदी की बात करें तो ये सभी दक्षिण दिशा में प्रवाहित होती हैं। किस दिशा में? दक्षिण दिशा में प्रवाहित होती हैं, जबकि हमारी केन नदी उत्तर दिशा में प्रवाहित होती है। तो आज के प्रश्न हम यहीं पर रोकते हैं और अगले वीडियो में हम आगे इस श्रृंखला को बढ़ाएंगे। तो आप सभी को यदि वीडियो पसंद आती है तो please like, share and subscribe करें। Thank you.